तो गैस पहला मोमेंट आज का कपिंग वीडियो को बिल्कुल रखेंगे कुछ आतु फार्तु एडिटिंग नहीं कुछ भी नहीं सीधा स्ट्रेट अब तुम्हें बता रहा हूं क्या करना है फ्रेंट पूल यह थोड़ा सा उपर का एंगल है रिस्ट्रेंज है भार फिंगर कर बताते हैं अगर नहीं है को इसको सब्धार कना करो यह कही है कि और कंदो कड़ घुन है कि और कि इसको कुछ द्रेटिंगे मैं श्क्लाइर साटें में व्हॉंट को को Ε reddok टो ना एक सेषब इसको पहले स्ट्रेट कर स्ट्रेट और फिर वापिस कप कर हाँ पूरा फिंगर पर लोड आने दे फिर कप कर गुड बढ़िया दस बारह दस बारह रैप मारो ठीक है और फटा-फट बस पंप अप करना है फोराम लाक्टिक एसिट भरना है फोराम में ताकि एंडियोरेंस ज इंटर कुशाल है हमारे साथ आम रेस्लिंग कॉंपटिशन में गए थे अब इनको आम रेस्लिंग का शौक चड़ चुका है बहुत अच्छे देजिए तो अब इनकी त्यारी कराएंगे इनको गुकर बनाएं चले लिए वान टू तो यह इनका इस एक्साइस का सेट सबते रहेगा साथ साथ अगली एक्सराइज में वापिस से आख के विडियो में जो हमने पहली एक्सराइज कर लिए रिस्टेंश के जिससे हमने फिंगर और कपिंग दोनों ट्रेंग करिए दूसरी कर रहे हैं यह फ्लाट हैंडल मंटी स्पिनर अलब इसको अलग अलग नाम दे अब यह एक हैंडल है इसके यहां पर हमने जादी अपना हाथ खुशिश करने हाथ जितना आगी जा सके ठीक है जैसे हमारी आम रिस्लिंग स्ट्राइप यहीं बनती है और नीचे बनती है ठीक है अपने से फिंगर पर लोड लेके इसको पीछे कीजा है इसको पीछे कि यह थेरीका होंगा फिंगर स्कूइस करके हैं अगरा थ्मुरा सा में अधी रिया थिके थोड़ा फिंगर इसको अगर कम किकम नहीं हो रहा ना इसको सिर्ट अपकर और पीछे कर वान हो ठीक है कप से जादा बड़ी है इसको हम पीछे करके बस वोल्ड करने है ठीक है सेम दूस्या से वान टू थी पोर फाइन सिक्स सेवन एट नाइन टैंट ठीक अब इसको करो आधा रहा हूं यूगे आधा बड़ी हाँ आधा यहां पर बहुत जोग देता तो इसको बहुत लाइट करना है हम भी दस किलों से करने एक आध सेट के बाद ही उंगलियों में पेन होना शुरू हो जाएगा बट वही चीज आपकी उंगलियों के जॉइंट को कंडिशन करेंगी नहीं हो जोड़ करने है अबने को को अधा है अधित कर के सारी उंगलियों को जो आउंगल है है कि एग का जूए जूए टोए यूश्क इससले नहीं है तो फ्लैट कर देतें शाली और वहा है एगलियों पगड़ियों को अधियर सीदिट कि यहां पूरा हाथ निकाल के और फिर ऐसे स्कूइज कर सकते हैं बस होल्ड करके रख कि अधिया है जो एक्सपीरिंस करा कि वही कॉंपटिशन में अभी डेली स्केट्स में कि ना हाथ की पावर पूरी है कि अधिया है फिंगर कंट्रोल, हैंड कंट्रोल थोड़ा कॉप जो कप का इंदम से इंस्टिंक आता है वो नहीं आता तो स्टार्टिंग से मैं और अपनी सारी टीम अपसे कप पे जादा वर्क कर दी है तो क्योंकि केलिस्टनिक हमारा बेस है तो हम आतों की और लैंट्स की पाउर तो हम बढ़ा लेते हैं बैक प्रेशर और पुलिंग यह सब लेकिन हैं गट्रोल जो एक दम टिप ऑफ दे स्पीर प्रेजाता ना उसको गें कर टोल करता है अब जब श्टार्ट करो ना तो मेशा ऐसे इसको फ्लैट मतरो भार की साइड सीधी रिस्टार्ट करें थम यहां रख लेकिशन से जब थम यहां कर लेंगे तो रिस्ट एकदम स्ट्रेट रहेगी अब प्रेशर लगा के रखो कि थम को भी पुश्ट करते हैं और यह बुल कर लेंगे अच की थर्ड एक साइज कुपिंग ही कर रहे हैं फिंगर पर ही वक करेंगे यह है रिस्ट रेंच पहले वाली एक इंच थी यह दो हिंच है दोनों में बहुत जादा फरका रहता है इसको भी आप तरीका सेने करने का पिंगर्स पर लोड लेना है और रिस्ट फ्लेक्शन करना है रोटेट करो अब इसका कंट्रोल बनाना भी जरूरी होता है कि ऐसे ऐसे ना हो है ऐसे ऐसे ना हो तो एक पोजिशन लेने जिसमें मैच स्टार्ट करते हैं थोड़ा मोटा है हमारे आप उगले बट फिर भी काम करेगा पीछे पूल करा वेट हवा में कप पूरा कंट्रोल ना करना है मैक्सिम्म रिस्ट फ्लेक्शन करना है मैं मैक्सिम्म थोड़ा थोड़ा रिस्ट क्राइब नहीं करनी कि वन अदे विए पांच पांच शे चरड़ और इसके दो तीन सेट लोड़ा एंगेज कर ना तरह रिक तरह रिक पांच पांच शे चरड़ और इसके दो तीन सेट को मिला तो यह तो यह आज का वकाउट जिंपल सा चाट्र का ना में कपिंड ध्यान से आप करना किके शायजेनी वह बहुत शारी होते हैं समक्से अपने अपने तरीके होते हैं हम तो आज इस वाक शेक्षा कर लें किस एअर किसी और तरीके से करेंगे वो भी आपको लिखाएंगे तिल देंट टेक केर गाइस थाइक्स फोल और सपोर्ट बाई बाई